सबसे पहला जो रिलेशन की अगर हम बात करते हैं, रिलेशन बिटवीन molarity है ना, देखना molarity लिखें M and percentage weight by volume, percentage weight by volume, that is the relation between molarity and percentage weight by volume. तो यहाँ पे देखो दो फॉर्मूला हम लोग यूज करने वाले हैं। हम लोगों को molarity के बारे में पता है कि molarity क्या होता है, that is mass of solute into thousand divide by molar mass of solute into volume of solution in millilitre. क्योंकि हमने molarity क्या होता है कि moles of solute present in per litre solution but millilitre में ले रहे हैं, इसलिए थाउजेंड से इसको क्या करें हम लोग मल्टीप्लाई करते रहे यहाँ पर। तो ये किसका फॉर्मूला है, ये molarity का। अब हम लोग आते हैं यहाँ से कि परसेंटेज वाला जो चीज़ें हम लोग देखे थे, तो परसेंटेज डब्ल्यू बाई we ये होता क्या है, that is mass of solute W B divide by volume of solution into क्या होता है ये हंड्रेड। ये अभी थोड़ी देर पहले ही हम लोग देखें कि परसेंटेज वेट बाय volume क्या होता है, that is mass of solute by volume of solution into hundred. यहाँ से देखो कुछ चीज़ें कॉमन दिख रहा है क्या, कुछ चीज़ें कॉमन दिख रहा है क्या, हमें तो दिख रहा। अगर ये जो डब्ल्यू बी है volume है और यहाँ से ये हंड्रेड वाला चीज़ ये कॉमन हमें दिखाई दे रहा है उससे, तो कॉमन दिखाई दे रहा है, तो फिर हम लोग यहाँ पर इस, इसके फॉर्मूला लिख सकते हैं। तो यहाँ पर molarity इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ, percentage W by V into बच क्या जाएगा ten divide by molar mass of B, और यहाँ क्या है एम is molarity. तो I think हमें समझ में आ गया होगा आपको ये क्या क्या है। M B is basically, basically molar mass of ये क्या है बी है ना, M is, M is molarity, M is molarity and percentage W by V ये गिवन होता है। तो इस तरीके से इनके बीच में हम लोग रिलेशन निकाल करके इसके न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। तो what is the relation between molarity and, uh, percentage weight by volume, ये चीज़ें क्लियर है, लिख लिया इसको, आगे बढ़े फिर हम लोग। तो जैसे क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, find molarity of 2% W by V aqueous NaOH। ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को देखो, सिंपल सा क्वेश्चन है, फिर से फंडामेंटल क्वेश्चन पहले करते हैं, फिर इसके बाद में टफ क्वेश्चंस पर भी आएँगे हम लोग। तो find the molarity of 2% W by V aqueous NaOH है। तो यहाँ पर इसको अगर सॉल्व करना है तो देखो हम लोगों को इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। पहला तो देखो हम लोगों को पता है कि molarity is equal to क्या होता है, percentage W by V into ten by molar mass of B. तो देखो यहाँ पर परसेंटेज कंपोजिशन कितना दिया और टू इंटू क्या हो जाएगा टेन। एन ओ एच का मोलर मास क्या होता है फोर्टी, तो इसको फोर्टी डिवाइड करेंगे तो ये क्या आ जाएगा पॉइंट फाइव और यूनिट क्या हो जाएगा मोल पर लीटर, मोल पर लीटर। अब इसी चीज़ों को अगर मान लो फॉर्मूला नहीं याद है फिर तुम लेंदी तरीके से सॉल्व करोगे। लेंदी तरीके से कैसे सॉल्व कर, करोगे फिर, जैसे अगर गिवन है two percent W by V aqueous N O H, मान लो ये गिवन है, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब यही हुआ ना कि दो ग्राम क्या है, two gram N O H in hundred M L solution. इसका मतलब यही हुआ कि two gram N O H in hundred M L solution. तो यहाँ से अगर आप molarity निकालते हैं तो अगेन वो वाला फॉर्मूला लगाएँगे, mass of solute by thousand, molecular mass of solute into volume in millilitre, volume of solution in millilitre. तो वेट कितना गिवन है, टू इंटू क्या हो जाएगा थाउजेंड, मोलर मास क्या हो जाएगा फोर्टी और ये क्या है हंड्रेड एम एल। यहाँ से भी सॉल्व करोगे तो कितना आ रहा है पॉइंट फाइव मोल पर लीटर। तो इस न्यूमेरिकल को दोनों तरीके से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं कि molarity ये है और परसेंटेज इस तरीके से। ये चीज़ें क्लियर है। तो एक तो तरीका है कि भाई इसको सॉल्व हम कर सकते हैं इस तरीके से। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, कभी-कभी ऐसा होता है कि उसमें molarity गिवन है और परसेंटेज कंपोजिशन पूछा जाता है। Molarity गिवन होगा और परसेंटेज कंपोजिशन। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन दे रहे हैं, देखो फाइंड परसेंटेज कंपोजिशन, ये क्या है, by volume of aqueous H two O two if
wait
by volume, by volume if Its molarity is point five, point five mole per litre. तो जब भी अगर इस तरीके से कंपोजिशन बाय volume लिखा रहे ना, तो ये मान के चलना कि वेट बाय volume बोला गया है। यह जरूरी नहीं कि हर बार स्पेसिफाई हो जाए कि वेट बाय volume है, क्योंकि मैक्सिमम न्यूमेरिकल ऐसे ही लिखा था। बाय volume मतलब weight by volume, by mass मतलब मास बाय मास, ये चीज़ें ध्यान रखना होगा। तो इस केस में देखो, अगर हमें निकालना होगा एच टू ओ टू का, तो एच टू ओ टू का मोलर मास क्या होता है, molar mass of H two O two thirty four, thirty four होगा। तो molarity किसके बराबर होता है, percentage W by V into ten divide by molar mass of V. तो देखो molarity इसका गिवन है इस बार कितना है, पॉइंट फाइव है। तो सीधे हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, point five is equal to percentage W by V, और ये टेन हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा थ्री थर्टी फोर, तो ये थर्टी फोर हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग परसेंटेज कंपोजिशन निकाल सकते हैं। तो परसेंटेज डब्ल्यू बाई वी क्या हो जाएगा, point five into three point four, basically one point seven. इसको सॉल्व करने पे कितना आ रहा है, ये वन पॉइंट सेवन। इसको हम एक और तरीका से सॉल्व कर सकते हैं। इसको, इस क्वेश्चन को हम ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, अगर मान लो दूसरे तरीके से अगर इसको हमको सॉल्व करना होगा तो देखो molarity गिवन है, इसको देखो समझो क्या करें, इफ molarity इज ज़ीरो पॉइंट फाइव मोल है ना, मोल पर लीटर, मोल पर लीटर अगर ये गिवन है, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यही हुआ कि moles of H two O two जो है वो कितना होगा, पॉइंट फाइव। तो volume ऑफ सॉल्यूशन कितना हो जाएगा, one litre. If molarity is zero point five mole per litre, then mole इसका क्या हो जाएगा, पॉइंट फाइव, जब volume इसका क्या हो जाएगा, वन लीटर। तो अगर मोल्स इसके गिवन है तो हम लोग यहाँ से mass of H two O two भी निकाल सकते हैं। तो पॉइंट फाइव इंटू क्या हो जाएगा, thirty four, which is equal to seventeen gram. Volume ये कुछ ऐसा आ गया, volume को आप मिलीलीटर में ले लें तो volume of solution is equal to क्या हो जाएगा, थाउजेंड मिलीलीटर। अब परसेंटेज कंपोजिशन पे आते हैं तो परसेंटेज डब्ल्यू बाई वी क्या होता है, मास ऑफ सॉल्यूट कितना है सेवनटीन, volume ऑफ सॉल्यूशन कितना है थाउजेंड, इंटू क्या हो जाएगा हंड्रेड। तो इसको भी करने पे, सॉल्व करने पे कितना आ रहा है वन पॉइंट सेवन। तो वही देखो कि दोनों तरीका, अगर आप फॉर्मूला आपको याद है तो फॉर्मूला से भी बना सकते हैं, फॉर्मूला नहीं याद है तो आप बेसिक कंसेप्ट लगा करके भी इसको सॉल्व किया जा सकता है। तो परसेंटेज डब्ल्यू बाई वी कैसे निकालेंगे, चीज़ें क्लियर है।